तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे ऑप्शनली Convertible Debentures, जिसे शॉर्ट में OCD भी कहा जाता है। ऑप्शनली Convertible Debentures जब हम डिस्कस करेंगे तो उसके पहले आपका एक बेसिक नॉलेज क्लियर होना चाहिए। वो बेसिक नॉलेज यह है कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट में कैपिटल जो वर्ड होता है उसके अंदर में डेट भी आता है और इक्विटी भी आता है। तो ये अलग से बताने की क्यों ज़रूरत है? ये अलग से बताने की इसलिए ज़रूरत है क्योंकि आप जब अकाउंट्स यानी कि अकाउंटेंसी देखते हैं और अकाउंटिंग करते हैं तो वहाँ पे आप कैपिटल का मतलब सिर्फ ओनर्स फंड्स यानी कि प्रमोटर ने जो पैसा लाया हुआ, अगर कंपनी की बात चल रही है तो प्रमोटर ने जो पैसे इन्फ्यूज़ किए वो होगा कैपिटल, जिसे हम कहते हैं शेयर होल्डर्स कैपिटल। अगर हम प्रोपाइटरशिप की बात करें तो प्रोपाइटरशिप बिजनेस में जो प्रोप्राइटर है उसने जो कैपिटल इन्फ्यूज़ किया, मतलब जिसे हम हिंदी में लागत बोलते हैं। अगर पार्टनरशिप की बात करें तो पार्टनरशिप फर्म में जो पार्टनर्स कैपिटल है उसे हम सिर्फ कैपिटल बोलते हैं कि जो उसका ओनर है उसने जो पैसे बिजनेस में लाए। लेकिन जब हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ते हैं यानी कि एफएम पढ़ते हैं या फिर एसएफएम पढ़ रहे हैं, तो उसमें हमें ये बात का ध्यान रखना है कि कैपिटल का मतलब सिर्फ ओनर्स का पैसा नहीं, कैपिटल का मतलब वो पैसा जो बिजनेस करने के लिए आया हुआ हो। तो बिजनेस करने के लिए दो तरीके से पैसे आ सकते हैं, या तो ओनर्स के पैसे लगे हों या तो आपने उधार में पैसा लेके आया और बिजनेस कर रहे हो। उधार में पैसा लेके आना और बिजनेस करने को कहा जाता है डेट यानी कि लोन। तो लोन, डेट ये भी कैपिटल है, और जो आपने खुद पैसा लगाया बिजनेस में, जो ओनर्स फंड्स है यानी कि इक्विटी है, वो भी कैपिटल है। तो ये बेसिक नॉलेज मुझे क्लियर करना था कि कैपिटल का मतलब फाइनेंशियल मैनेजमेंट डेट भी है और इक्विटी भी है। लेकिन अकाउंट्स में ऐसा नहीं है, अकाउंट सिर्फ कैपिटल को यानी कि कैपिटल अकाउंट को ओनर्स फंड्स ही मानता है, और लोन का लोन अकाउंट अलग से खुलता है, डिबेंचर्स है तो डिबेंचर्स अकाउंट अलग से खुलता है। तो कैपिटल में उसको शामिल नहीं किया जाता अकाउंट्स में, लेकिन फाइनेंशियल मैनेजमेंट में किया जाता है। तो ये जो Convertible Debentures हैं, इनका क्या मतलब है? इनका मतलब है कि डेट में मेजरली आप देखोगे तो बॉन्ड्स और डिबेंचर्स ही होते हैं, और इक्विटी में इक्विटी शेयर्स होते हैं मेजरली, इसमें रिजर्व एंड सरप्लस और बाकी सारे आइटम भी आते हैं, बट मेजर कंट्रीब्यूशन इक्विटी में इक्विटी शेयर कैपिटल का होता है। तो Convertible Debentures में क्या होता है, one form of capital becomes different form of capital, यानी कि डेट जो कैपिटल है वो आपका बन जाएगा इक्विटी कैपिटल, यानी कि कन्वर्ट हो जाएगा आफ्टर सम टाइम।
तो ऐसा डेट कैपिटल जो कि थोड़े टाइम बाद इक्विटी कैपिटल बन जाएगा, उसे कहते हैं OCDs या फिर नॉर्मली Convertible Debentures. तो ऑप्शनली Convertible Debentures बोलो या फिर Convertible Debentures बोलो या OCDs बोलो, एक ही बात है। इसमें होगा क्या, इसमें डेट, आज तो डेट है, आज डेट के रूप में है, आज लोन के रूप में बुक्स में, थोड़े टाइम बाद वो शेयर्स बन जाएगा। कैसे बनेगा? तो एक डिबेंचर और बॉन्ड के पीछे में मान के चलो टेन इक्विटी शेयर्स कंपनी देगी। तो कंपनी ने क्या बोला कि आप मेरा बॉन्ड परचेस कर लो या फिर आप मेरा डिबेंचर परचेस कर लो। आज से दस साल बाद कंपनी कह रही है कि बॉन्ड होल्डर्स को कि आप हमें अपना जो बॉन्ड दिया था उसे वापस करो और हम आपको उसके बदले में दस इक्विटी शेयर दे देंगे। तो क्या हुआ, तो जो बॉन्ड होल्डर है वो कंपनी का शेयर होल्डर बन जाएगा। पहले उसे इंटरेस्ट यानी कि कूपन मिल रहा था और रिडेम्पशन अमाउंट मिल रहा था, अब उसे डिविडेंड मिलेगा। और कल को चाहे तो अगर मार्केट प्राइस बढ़ जाएगी शेयर की तो उसको सेल ऑफ कर सकता है। ठीक है, तो ये तरीके हो जाएंगे Convertible Debentures में, यानी कि आपका बॉन्ड होल्डर बन जाएगा share holder. This is also called hybrid securities. Hybrid का मतलब होता है कोई दो अलग अलग चीज़ों का मिश्रण यानी कि कॉम्बिनेशन। एक कोई कमोडिटी है उसके अलग फीचर्स हैं, बी कोई कमोडिटी उसके अलग फीचर्स हैं। तो मैंने ए बी को भी उठाया और बी के भी फीचर्स को उठाया और एक तीसरा बना दिया कमोडिटी सी नाम का, जिसमें ए के भी फीचर्स हैं और बी के भी फीचर्स हैं। ये सी कमोडिटी कहलाएगा हाइब्रिड सिक्योरिटी। तो हाइब्रिड सिक्योरिटी का मतलब हुआ कि जिसके अंदर में डेट के भी फीचर्स हैं, यानी कि कुछ टाइम तक मुझे कूपन मिलेगा, कुछ टाइम तक मुझे इंटरेस्ट मिलता रहेगा और थोड़े टाइम बाद वो शेयर बन जाएगा। तो इसमें शेयर्स के फीचर भी शामिल हैं कि अब शेयर बन गया तो कंपनी के आप शेयर होल्डर बन जाओगे, आपको डिविडेंड मिलेगा टाइम टू टाइम, यानी कि प्रॉफिट का हिस्सा मिलेगा। ठीक है, तो इसको हाइब्रिड सिक्योरिटीज़ भी कहा जाता है, जिसमें डेट यानी कि बॉन्ड के भी फीचर्स हैं और शेयर्स के फीचर हैं। किसमें? Convertible Debentures या फिर OCDs में। Note, here units are very important and helpful in solving the questions. Units यानी कि जो हम लिखते हैं रुपीज़ पर शेयर, जैसे मार्केट प्राइस लिखते हैं ना rupees ten per share, rupees twelve per share. अगर डिबेंचर में लिखेंगे तो रुपीज़ टेन पर डिबेंचर। तो हम ये जो रुपीज़ और डिबेंचर और शेयर यानी कि पर शेयर पर डिबेंचर का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है Convertible Debentures के क्वेश्चन को सॉल्व करने में। अभी हम डिस्कस करेंगे कि क्या क्या फॉर्मूलाज हैं, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, लेकिन आपको फिर सॉल्व करने के बाद क्वेश्चन को रियलाइज़ हो जाएगा कि कितना इंपॉर्टेंस रखता है यूनिट्स। ठीक है, चलिए देखते हैं एक एक करके फॉर्मूलाज।
सबसे पहले फॉर्मूला आएगा आई वी ज़ीरो का। आई वी यानी कि इंट्रेंसिक वैल्यू। इंट्रेंसिक वैल्यू का मतलब होता है कि शुड बी प्राइस, तो इसको बोला जाता है स्ट्रेट डेट वैल्यू और इन्वेस्टमेंट वैल्यू। तो ये सब वर्ड्स याद करने बहुत ज़रूरी हैं। कभी भी क्वेश्चन इन्वेस्टमेंट वैल्यू पूछ देगा, कभी भी क्वेश्चन स्ट्रेट डेट वैल्यू पूछ देगा या आई वी ज़ीरो बोल देगा। तो आपको ध्यान रखना है कि इनके अलग अलग नाम क्या क्या हैं। तो अगर ये रुपीज़ पर बॉन्ड में रहेगा, फॉर एग्जांपल सौ रुपये है तो हम इसको कहेंगे सौ रुपीज़ पर बॉन्ड। तो एक बॉन्ड का जो स्ट्रेट डेट वैल्यू है या फिर इन्वेस्टमेंट वैल्यू है या फिर आई वी ज़ीरो है वो सौ रुपये। ये निकलेगा coupon amount into P V A F R comma N plus redemption amount into P V I F R comma N. R आपने गैस कर ही लिया होगा, आर ही होगा, क्योंकि जब जब आई वी ज़ीरो निकालना रहता है तब तब आर ई यूज़ होता है। आर ई का मतलब होगा yield on similar non convertible bonds. तो अगर आपको फर्स्ट लेक्चर याद हो जहाँ पे मैंने R E Y T M discuss किया था, तो वहाँ पे मैंने बताया था कि आर ई को और क्या क्या बोलते हैं, तो यील्ड ऑफ सिमिलर बॉन्ड्स कहा जाता है आर ई को, और वाई टी एम को कहते थे यील्ड ऑफ दैट बॉन्ड। तो यील्ड ऑन सिमिलर बॉन्ड्स, तो ये yield on similar non convertible bonds R E है। तो इस तरीके से वर्ड यूज़ कर सकते हैं हम लोग, तो ये आर ई आप यूज़ कर लोगे। तो आपने देखा होगा कि इसमें कुछ नया नहीं है, ये प्लेन वनीला बॉन्ड का ही फॉर्मूला है जिसमें आई वी ज़ीरो निकाला जाता है, बट वर्ड्स क्या यूज़ हो गए, स्ट्रेट डेट वैल्यू और इन्वेस्टमेंट वैल्यू। ठीक है, अगला फॉर्मूला, अगला फॉर्मूला है स्टॉक वैल्यू और कन्वर्जन वैल्यू। ये निकलता है conversion ratio multiply by share price. Conversion ratio यानी कि कितने इक्विटी शेयर मिलेंगे एक बॉन्ड के पीछे। जब मैंने अभी लेक्चर स्टार्ट किया तो मैंने यहाँ पे बताया कि दस इक्विटी शेयर मिले जाएंगे एक डिबेंचर को देके, यानी कि एक डिबेंचर आप वापस कर दोगे दस इक्विटी शेयर आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे कन्वर्जन रेशियो हो जाएगा ten equity shares per bond, तो एक बॉन्ड के पीछे दस इक्विटी शेयर मिलेंगे, यानी कि equity shares per bond is your conversion ratio. Multiply कर देंगे शेयर का प्राइस, शेयर के प्राइस का यूनिट होता है रुपीज़ पर इक्विटी शेयर। तो ये इक्विटी शेयर नीचे है और ये ऊपर है तो कैंसिल हो जाएगा, आंसर आपका आएगा रुपीज़ पर बॉन्ड। तो स्टॉक वैल्यू और कन्वर्जन वैल्यू रुपीज़ पर बॉन्ड में आता है। ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे। तीसरा फॉर्मूला आ रहा है market price of the convertible bond, यानी कि OCD वैल्यू, कि ऑप्शनली Convertible Debenture की मार्केट में प्राइस चल कितनी रही है, इसे OCD वैल्यू कहते हैं, यानी कि market price of the convertible bond. Usually given the question, question में बहुत बार दिया रहता है, ये रुपीज़ पर बॉन्ड में रहेगा। ऑब्वियसली बात है, अगर बॉन्ड की यानी कि डिबेंचर की बात चल रही है तो रुपीज़ पर बॉन्ड में रहेगा।
अगला आ रहा है conversion parity price. Conversion parity price को बोला जाता है मार्केट कन्वर्जन प्राइस। ये निकलता है OCD value upon conversion ratio, यानी कि रुपीस पर बॉन्ड को आप डिवाइड करोगे इक्विटी शेयर्स पर बॉन्ड से। कन्वर्जन रेशियो थोड़ी देर पहले हम लोग यहाँ पे देखें, देखिए क्या होता है, इक्विटी शेयर्स पर बॉन्ड होता है, तो रुपीस पर बॉन्ड डिवाइड कर देंगे इक्विटी शेयर पर बॉन्ड, तो बॉन्ड और बॉन्ड कट जाएगा, तो रुपीस पर इक्विटी शेयर आपका आंसर आएगा। ये कट कैसे रहा है तो एक्सप्लेन करता हूँ। रुपीस पर बॉन्ड का मतलब होता है रुपीस अपॉन बॉन्ड, और इक्विटी शेयर्स पर बॉन्ड का मतलब होता है इक्विटी शेयर्स पर बॉन्ड। तो यहाँ पे सिंस डिवीजन का साइन बना हुआ है, तो जब भी डिवीजन होता है तो मल्टीप्लाई में इन्वर्ट हो जाता है, यानी कि इन्वर्स हो जाता है, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा बॉन्ड अपॉन इक्विटी शेयर। अब देखिएगा ना, ये बॉन्ड और बॉन्ड कट जाएगा, आंसर आपका आ जाएगा रुपीज़ पर इक्विटी शेयर, यानी कि रुपीज़ अपॉन इक्विटी शेयर। ठीक है, तो ये होगा आपका कन्वर्जन पैरिटी प्राइस या फिर मार्केट कन्वर्जन प्राइस। अगला फॉर्मूला है कन्वर्जन प्रीमियम का। कन्वर्जन प्रीमियम पर बॉन्ड भी निकलता है और पर शेयर भी निकलता है। अगर आपको कन्वर्जन प्रीमियम पर बॉन्ड निकालना है तो आप OCD value minus conversion value करेंगे, यानी कि rupees per bond minus rupees per bond, दोनों पर बॉन्ड है। अगर आपको कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर निकालना है तो निकलेगा market conversion price. Market conversion price यानी कि ऊपर जो अपन देखें कन्वर्जन पैरिटी प्राइस, उसमें से आप माइनस कर दोगे शेयर की प्राइस। शेयर की प्राइस का मतलब है शेयर की मार्केट प्राइस, तो ये भी रुपीज़ पर शेयर है, वो भी रुपीज़ पर शेयर है, तो आंसर आपका पर शेयर में आ जाएगा। ठीक है, तो ये होगा कन्वर्जन प्रीमियम पर बॉन्ड निकालना हो या पर शेयर निकालना हो। अब कन्वर्जन प्रीमियम निकालने के बाद कन्वर्जन प्रीमियम रेशियो निकालेंगे। कन्वर्जन प्रीमियम रेशियो का फॉर्मूला है कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर, यानी कि आपने ये जो निकाला यहाँ पे कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर, इसको आप डिवाइड कर दोगे शेयर की प्राइस से, मार्केट प्राइस से, तो देखे ना ये और ये कट जाएगा, ये और ये कट जाएगा, तो सिंस सारे यूनिट्स कट गए, कोई यूनिट नहीं बचा, तो ये रेशियो का वैसे भी कोई यूनिट नहीं होता। यानी कि जब भी आप किसी चीज़ का रेशियो निकालते हैं, जैसे one is to two, two is to three, तो अब आगे पीछे कोई यूनिट्स नहीं लगाते, आगे पीछे मतलब आगे उसके रुपीज़ नहीं लगाते, पीछे उसमें पर शेयर या पर बॉन्ड नहीं लगाते। आप अगर वन इस टू टू बोल रहे हो मतलब वन इस टू टू ही है, मतलब रेशियो का कोई यूनिट नहीं होता। तो सिंस हम यहाँ पे कन्वर्जन प्रीमियम रेशियो निकाल रहे हैं, यहाँ पे कोई यूनिट नहीं होगा। लेकिन बहुत बार इसे परसेंटेज में भी दिखाया जाता है रेशियो के साथ। हम आगे चल के क्वेश्चन में रेशियो भी निकालेंगे और उसको परसेंटेज में कन्वर्ट भी करेंगे। फॉर एग्जांपल, तो फॉर एग्जांपल अगर आपका रेशियो आया point one zero is to one, क्या आया point one zero is to one, यानी कि पॉइंट वन के बराबर है। अब पॉइंट वन को हमको अगर परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड के साथ, तो ये आ जाएगा हमारा टेन परसेंट। तो कन्वर्जन प्रीमियम रेशियो आपका point one is to one यानी कि ये भी है और टेन परसेंट भी है, ठीक है। तो अगर रेशियो का कन्वर्ट करना हो परसेंटेज में तो मल्टीप्लाई कर देना हंड्रेड से और आपका आंसर आ जाएगा। तो कन्वर्जन प्रीमियम रेशियो दो निकलता है, एक तो आपका रेशियो निकलता है और एक उसका परसेंटेज में कन्वर्ट होकर निकलता है। आगे बढ़ते हैं, अब कन्वर्जन प्रीमियम परसेंटेज देखते हैं। अब आपको कन्फ्यूजन होगा कि कन्वर्जन प्रीमियम रेशियो भी तो परसेंटेज में है, तो ये अलग से क्यों बता रहे हैं कन्वर्जन प्रीमियम परसेंटेज? क्योंकि कन्वर्जन प्रीमियम जो परसेंटेज है वो अलग चीज़ है और कन्वर्जन प्रीमियम रेशियो अलग चीज़ है। रेशियो को परसेंटेज में कन्वर्ट करना अलग बात है और कन्वर्जन प्रीमियम परसेंटेज निकालना अलग बात है। कन्वर्जन प्रीमियम परसेंटेज को बोला था प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू। इसका फॉर्मूला है OCD value minus conversion value upon conversion value into hundred. तो OCD वैल्यू थोड़ी देर पहले देखे थर्ड नंबर पे मार्केट प्राइस और कन्वर्टेबल बॉन्ड, और कन्वर्जन वैल्यू ये देखें जिसे स्टॉक वैल्यू भी बोलते हैं, यानी कि conversion ratio into share price. तो यही चीज़ आप यहाँ पे भी करोगे, आप OCD value minus conversion value upon conversion value into hundred करोगे, लेकिन इसके साथ आप एक और चीज़ निकालोगे which is OCD value minus conversion value upon OCD value into hundred. तो कुछ खास नहीं कर रहा, सिर्फ न्यूमरेटर का पहला एक एलिमेंट लिया डिनोमिनेटर में, यानी कि OCD और कन्वर्जन में से मैंने पहले कन्वर्जन नीचे ले लिया यहाँ पे, उसके बाद दूसरे वाले में OCD माइनस कन्वर्जन में OCD वैल्यू नीचे ले लिया। तो अगर एग्जाम में आपको कन्वर्जन प्रीमियम परसेंटेज या फिर प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू बोलेगा तो दोनों निकाल के आना। इससे लगा लगा एक और फॉर्मूला है which is premium over straight value, यानी कि प्रीमियम ओवर इन्वेस्टमेंट वैल्यू। हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि ये जो आपका स्ट्रेट डेट वैल्यू है इसी को इन्वेस्टमेंट वैल्यू भी बोलते हैं, स्ट्रेट डेट वैल्यू यानी कि इन्वेस्टमेंट वैल्यू। तो यहाँ पे आप इसको बोलेंगे प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू या premium over straight debt value या फिर प्रीमियम इन्वेस्टमेंट वैल्यू, एक ही बात है। इसको परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क भी बोलते हैं, तो ये वर्ड भी बहुत अच्छे से याद कीजिएगा, परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क, ये डायरेक्टली पूछ सकता है। इसका मतलब कुछ नहीं है, OCD value minus investment value upon investment value, साथ साथ में OCD minus investment value upon OCD value into hundred. तो वैसे ही ये लगा लगा जिसके जैसा ही है।
कन्वर्जन प्रीमियम परसेंटेज जैसा ही है, ठीक है। तो ये आपका एक और फॉर्मूला हो गया। अब आ रहा है आपका favourable income differential. Favourable income differential का मतलब होता है कि बॉन्ड जो मैंने इन्वेस्टमेंट की थी, मतलब बॉन्ड में पैसा लगाया था, तो मुझे क्या इनकम हो रही थी, यानी कि मुझे क्या रिटर्न मिल रहा था, और अब जो वो चीज़ शेयर बन चुकी है अब क्या रिटर्न मिलेगा। तो पहले पर बॉन्ड निकालेंगे। पर बॉन्ड निकालेंगे का मतलब है कि मुझे जब बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट की थी तो कूपन मिल रहा था, तो कूपन मिलेगा अभी फ्रॉम बॉन्ड। लेकिन अब जब मुझे शेयर्स मिल जाएंगे तो मुझे डिविडेंड मिलेगा, तो डिविडेंड एक शेयर पे मिलेगा मल्टीपल कन्वर्जन रेशियो। मतलब कुल मिला के मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि एक बॉन्ड के पीछे कितना डिविडेंड मिलेगा, समझ रहे हो। यहाँ पे हमने निकाला एक बॉन्ड के पीछे कितना कूपन मिलेगा, फिर यहाँ पे क्या कर रहे हैं dividend per share into conversion ratio, यानी कि एक शेयर पे कितना डिविडेंड मिलेगा मल्टीप्लाई बाय एक बॉन्ड पे कितने शेयर मिलेंगे। देख रहे हैं rupees per share into shares per bond हो रहा है, rupees per share into shares per bond. तो इस शेयर और शेयर कट जा रहा है, आंसर रुपीज़ पर बॉन्ड आ रहा है। तो कहना क्या चाह रहा है, कहना ये चाह रहा है कि एक बॉन्ड के पीछे कितना कूपन मिल रहा है वो बताओ, और एक बॉन्ड के पीछे कितना इक्विवेलेंट डिविडेंड मिल रहा है वो बताओ, ठीक है। और दोनों का डिफरेंस रहेगा फेवरेबल इनकम डिफरेंशियल। तो दोनों answer rupees per bond rupees per bond में होंगे तो ये इससे माइनस हो जाएगा और फाइनल आंसर रुपीज़ पर बॉन्ड में आएगा। Favourable income differential per share भी निकाला जा सकता है। पर शेयर अगर आपको निकालना है तो ये जो आपका आंसर आया है favourable income differential per bond, उसी को यूज़ करेंगे और उसे कन्वर्जन रेशियो डिवाइड कर देंगे। जब इसे कन्वर्जन रेशियो डिवाइड कर देंगे तो हो जाएगा रुपीज़ पर बॉन्ड ऊपर नीचे शेयर्स पर बॉन्ड, तो बॉन्ड और बॉन्ड कट जाएगा, आंसर आएगा रुपीज़ पर शेयर। तो फेवरेबल इनकम डिफरेंशियल दो निकलता है, एक निकलता है favourable income differential per bond और दूसरा favourable income differential per share, ठीक है। फिर एक और फॉर्मूला आ रहा है जिसे कहते हैं पे बैक पीरियड या ब्रेक इवन पीरियड या फिर प्रीमियम पे बैक पीरियड, तीनों का मतलब एक ही है। इसमें आप यूज़ करोगे conversion premium per share, conversion premium per share यानी कि रुपीज़ पर शेयर। और ये निकालते कैसे हैं कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर, थोड़ी देर पहले देखे हम लोग कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर, ये रहा market conversion price minus share price. तो कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर को आप डिवाइड कर दोगे favourable income differential per share, तो फेवरेबल इनकम डिफरेंशियल यहाँ पे हमने निकाला ये रहा, तो रुपीज़ पर शेयर को आपने रुपीज़ पर शेयर से डिवाइड कर दिया।
तो आपका पे बैक पीरियड आ गया, तो ये आपको ईयर्स में आएगा, ठीक है, तो आपका ये आंसर ईयर्स में आएगा। अब इतने सारे फॉर्मूले बता दिए, क्या करना है, तो ये फॉर्मूले बहुत अच्छे तरीके से याद करने पड़ेंगे। एक बार, दो बार, तीन चार बार आप रिवाइज करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपकी ग्रिप बन जाएगी। बट फॉर्मूला याद करना है, और फॉर्मूला याद करने में यूनिट्स का इस्तेमाल करना है। यूनिट्स आपको हेल्प करते हैं फॉर्मूला याद करने में, वरना किसको किससे मल्टीप्लाई कर रहे हो, किसको किससे डिवाइड कर रहे हो, किसको किससे सब्ट्रैक्ट कर रहे हो या ऐड कर रहे हो, पता ही नहीं चल पाएगा। जब चीज़ें सेम यूनिट में होती हैं ना, तभी वो लोग आपस में प्लस या माइनस हो सकते हैं या डिवाइड या इंटू हो सकता है। तो जब आपको ये rupees per bond, rupees per equity share, ये जब तक ये क्लियर हो जाएगा, इनके शेयर्स पर बॉन्ड, जैसे ये आपको ग्रिप बन गई तो इसके फॉर्मूले याद करने में बहुत हेल्प होगी। चलिए इसका एक क्वेश्चन कर लेते हैं। The following data is related to 8.5% fully convertible into equity shares debentures issued by JAC Limited at 1000। तो 8.5% कूपन दिया हुआ है और 1000 आपकी फेस वैल्यू दी हुई है। Market price of the debenture 900, तो एक तरह का मेरा ये OCD वैल्यू हो गया। कन्वर्जन रेशियो 30, तो पूरा नहीं लिखा है, आपको समझ जाना है। 30 का मतलब है 30 इक्विटी शेयर्स पर डिबेंचर, एक डिबेंचर के पीछे 30 इक्विटी शेयर्स देंगे। Rate value of debenture 700, market price of equity share on the date of conversion तो rupees 25 per equity share, expected dividend per share 1 रुपया। You are required to calculate conversion value of the debenture, market conversion price, conversion premium per share, ratio of conversion premium, premium over straight value of debenture, favourable income differential per share, premium payback period. तो ये सारे फॉर्मूले अभी लिखाया था, एक एक करके सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आपको कूपन दिया हुआ 8.5%, हमें इशू प्राइस दी हुई है यानी कि face value which is equal to 1000 per debenture assume issued at par. तो यहाँ पे क्वेश्चन में दिया था कि the following data is related to 8.5% fully convertible into equity debentures issued by JAC at 1000। तो मैंने यहाँ पे आपको फेस वैल्यू इसलिए बोला क्योंकि हम यहाँ पे अज्यूम कर रहे हैं कि इसने जो इशू किया ना, यानी कि JAC लिमिटेड ने जो इशू किया ना डिबेंचर, वो पार में इशू किया, क्योंकि हमको फेस वैल्यू अलग से नहीं दी हुई है, बट क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए फेस वैल्यू चाहिए, यानी कि कूपन अमाउंट वगैरह निकालने के लिए, इसीलिए हमने यहाँ पे अज्यूम किया it is issued at par, जिसका मतलब होगा कि issue price is equal to face value equal rupees thousand per debenture. Market price of the debenture के OCD वैल्यू दिया हुआ है 900 पर डिबेंचर। कन्वर्जन रेशियो में बता रहा था आपको 30 equity shares per debenture. Straight value का मतलब आई वी जीरो होता है, इनके स्ट्रेट डेट वैल्यू और इन्वेस्टमेंट वैल्यू।
सात सौ रुपये पर डिबेंचर दिया हुआ है। शेयर की प्राइस दी हुई है ट्वेंटी फाइव पर इक्विटी शेयर और एक्सपेक्टेड डीपीएस यानी कि डिविडेंड पर शेयर दिया हुआ है एक रुपये पर इक्विटी शेयर। एक एक करके सॉल्व करते हैं। सबसे पहले था कन्वर्जन वैल्यू ऑफ डिबेंचर। मैं फॉर्मूला को लिंक कर करके बताऊंगा। कन्वर्जन वैल्यू, कन्वर्जन वैल्यू ये रहा, कन्वर्जन वैल्यू सेकंड नंबर पे, conversion ratio multiply by share price. तो आइए कन्वर्जन रेशियो को मल्टीप्लाई करते हैं शेयर प्राइस से, तो thirty equity shares per debenture into twenty five rupees per equity share, तो इक्विटी शेयर इक्विटी शेयर कट जाएगा, आंसर आएगा रुपीज़ सेवन फिफ्टी पर डिबेंचर। ये यूनिट्स कैसे कटे मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ, ध्यान से देखना। ये है thirty equity shares divide by एक डिबेंचर, यानी कि एक डिबेंचर के पीछे थर्टी इक्विटी शेयर्स मिलेंगे, multiply by rupees twenty five upon one equity share, मतलब मतलब एक इक्विटी शेयर पच्चीस रुपये का है। अब जब ये आपस में कैंसिल होंगे तो इक्विटी शेयर इक्विटी शेयर कट जाएगा, ये रुपीज़ और डिबेंचर बच जाएगा और आंसर जो आपका आएगा वो आएगा रुपीज़ पर डिबेंचर में, और थर्टी और ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करोगे तो सेवन फिफ्टी आएगा, तो फाइनल आंसर होगा रुपीज़ सेवन फिफ्टी पर डिबेंचर। ठीक है, बहुत बार यूनिट्स में ऐसा होता है कि हम मल्टीप्लाई इंटू डिवाइड कर लेते हैं बट हमको ध्यान नहीं होता कि यूनिट्स भी आपस में कैंसिल आउट हो रहे हैं। तो अभी मैंने एक मौका लिया और आपको अच्छे से समझाया कि यूनिट्स भी आपस में कैंसिल होते हैं, जो इंटरनली होता रहता है और बाकी जगह इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, इसलिए वहाँ पे डिस्कस नहीं होते हैं। देखिए जब आप Convertible Debentures पढ़ रहे हो, यहाँ पे इसका बहुत अच्छा इस्तेमाल है और मैंने पूरी कोशिश की है कि एक एक जगह पे ये आप समझ जाओ कि यूनिट्स भी आपस में कैंसिल आउट होते हैं। पहला आ गया conversion value debenture seven fifty per debenture. दूसरा बोला था market conversion price. Market conversion price का फॉर्मूला है OCD value upon conversion ratio, which is nine hundred per debenture upon thirty equity shares per debenture. तो डिबेंचर डिबेंचर कट जाएगा, आंसर आएगा rupees thirty per equity share. ठीक है, अगला है conversion premium per share. Conversion premium per share का फॉर्मूला सिखाया था market conversion price minus share का प्राइस। तो ये होगा thirty per equity share minus twenty five per equity share, तो आंसर आएगा five rupees per equity share. अगला है रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम, हाँ ना, ये रहा डी में रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम। तो रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम का फॉर्मूला है conversion premium per share upon share price, rupees five per equity share upon rupees twenty five per equity share, answer आएगा point two zero is to one. और जब ये पढ़ा रहा तो मैंने बोला कि रेशियो के साथ आप परसेंटेज भी निकालोगे तो कुछ नहीं, इसको मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से तो आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट। तो ratio conversion premium point two zero is to one भी है और ट्वेंटी परसेंट भी है।
आगे है प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू। जब प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू निकालते हैं तो दो तरीके से निकालते हैं, OCD value minus straight value upon straight value, OCD value minus straight value upon OCD value. Solve करोगे तो पहला आंसर आएगा twenty eight point five seven percentage, दूसरा आएगा twenty two point two two percentage, premium over straight value. फिर है favourable income differential per share, directly मांगा है आपसे, favourable income differential per share मांगा हुआ है। तो पर शेयर के लिए पहले पर बॉन्ड निकालते हैं और उसको डिवाइड कर देते हैं कन्वर्जन रेशियो से। फेवरेबल इनकम डिफरेंशियल पर बॉन्ड आता है coupon from the bond minus dividend per share into conversion ratio. तो आपका आ जाएगा eight point five percent into thousand rupees per debenture, face value है ये, माइनस एक रुपये per equity share multiply by thirty equity share per debenture. Finally आपका आंसर जो आएगा वो आएगा eighty five rupees per debenture minus thirty rupees per debenture upon thirty equity share per debenture, debenture debenture cut जाएगा, आंसर आएगा rupees one point eight three three per equity share. तो favourable income differential per share आपका आ गया rupees one point eight three three per equity share. Premium payback period, तो प्रीमियम पेबैक पीरियड के लिए चाहिए कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर और favourable income differential per share, दोनों हम लोग निकाल लिए थे। रुपीज़ फाइव को डिवाइड करेंगे rupees one point eight three three से, तो आपका आंसर आएगा ईयर्स में two point seven three years. तो इस तरीके से सॉल्व होता है Convertible Debentures, यानी कि ऑप्शनली Convertible Debentures, यानी कि OCD के क्वेश्चंस, जिसमें फॉर्मूला यूज़ करने हैं और सबसे इंपॉर्टेंट बात यूनिट्स का बहुत अच्छा ध्यान रखना है कि ग्रिप एकदम मजबूत होनी चाहिए। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं। A hypothetical company ABC limited, hypothetical मतलब एक artificial company ABC limited issued a ten percent debenture, यानी कि दस परसेंट कूपन, फेस वैल्यू थाउजेंड दिया हुआ, of the duration of ten years, is currently trading at eight fifty per debenture. Currently trading का मतलब P zero. The bond is convertible into fifty equity shares being currently quoted at seventeen per share. तो पचास इक्विटी शेयर मतलब कन्वर्जन रेशियो, एक डिबेंचर के पीछे पचास इक्विटी शेयर देंगे और एक शेयर सत्रह रुपये का होगा। If yield on equivalent comparable bond is eleven point eight percent, then calculate the spread of the yield of the above bond from this comparable bond. मतलब यील्ड ऑन कंपेरेबल बॉन्ड अगर 11.8 है, अब ये क्या है yield on comparable bond? R E का डिस्कशन मैंने बताया था यील्ड ऑफ सिमिलर बॉन्ड, और अभी थोड़ी देर पहले भी देखे कि yield of similar non convertible bond मतलब आर ई होता है। यहाँ लिखा है yield on equivalent comparable bond, यानी कि किसी और सिमिलर बॉन्ड का यील्ड दिया हुआ है, यानी कि ये आपको आर ई दिया हुआ है। तो इस बात का विशेष ध्यान देना है।
कि अगर यील्ड ऑफ सिमिलर बॉन्ड है, किसी और बॉन्ड है, मतलब सिमिलर बॉन्ड का है तो वो आर ई है, और यील्ड ऑफ दैट बॉन्ड मतलब जिस बॉन्ड की बात चल रही है उसका यील्ड दिया है तो वो वाई टी एम है, ठीक है। तो ये आपका 11.8% आपका yield on equivalent comparable bond R E है। आपको स्प्रेड ऑफ यील्ड निकालना है, ये मैं सिखाऊंगा। नीचे देखेंगे तो रेलिवेंट प्रेजेंट वैल्यू टेबल दिया हुआ है। प्रेजेंट वैल्यूज आपको दिए हुए हैं टी टेन तक, ठीक है, टी टेन तक आपको प्रेजेंट वैल्यू दिए हुए हैं अलग अलग। तो गिवन कूपन रेट दिया हुआ है टेन परसेंट, फेस वैल्यू थाउजेंड है, क्वेश्चन में रिडेम्पशन एट पार नहीं दिया हुआ है तो अज्यूम करना पड़ेगा क्योंकि फॉर्मूला यूज़ करना है, तो रिडेम्पशन अज्यूम किए तो रिडेम्पशन एट पार आ गया थाउजेंड। उसके बाद दिया हुआ है ड्यूरेशन, ड्यूरेशन को यहाँ पे मैच्योरिटी के बराबर मानना पड़ेगा टेन ईयर्स यानी कि एन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ पे जो ड्यूरेशन लिखा है आपको कन्फ्यूजन हो सकता है कि जो आप ड्यूरेशन पढ़ चुके हो यानी कि मैकलोस ड्यूरेशन जिसको हम डी यूज़ करते थे वो है, तो थोड़ा सा अपने को क्वेश्चन का डिज़ाइन देखना पड़ेगा। क्वेश्चन में हमें टी टेन यानी कि दसवें पीरियड तक का प्रेजेंट वैल्यू दिया हुआ है और यहाँ पे सिर्फ ड्यूरेशन के नाम पे टेन ईयर्स लिखा हुआ है। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमको एन की रिक्वायरमेंट होती है, तो सिर्फ अगर एन की रिक्वायरमेंट होती है और ड्यूरेशन टेन ईयर्स बोल रहा है, साथ साथ में प्रेजेंट वैल्यू टेबल भी टेन तक दिया है, तो कहीं ना कहीं कहना चाह रहा है कि ये जो एन है ये टेन ईयर्स के बराबर है, यानी कि पी वी आई आपको दस तक दिया हुआ है। पी जीरो आपको एट फिफ्टी पर डिबेंचर दिया हुआ है और आगे आपको कन्वर्जन रेशियो दिया हुआ है fifty equity shares per debenture, share का प्राइस दिया हुआ है सेवनटीन पर debenture, yield on comparable bond R E दिया हुआ है इलेवन पॉइंट एट परसेंटेज। स्प्रेड निकालो बोल रहे हैं। स्प्रेड का एक्चुअली मतलब होता है yield of that bond minus yield on comparable bond, कुल मिला के वाई टी एम को माइनस करना है आर ई से। तो स्प्रेड का मतलब क्या हुआ? स्प्रेड का मतलब हुआ यील्ड ऑफ दैट बॉन्ड यानी कि Y T M minus yield on comparable bond यानी कि आर ई, तो Y T M minus R E, ठीक है। अब वाई टी एम निकालने का हमने फॉर्मूला सीखा हुआ है, बट फॉर्मूला अप्लाई करने से पहले एक चीज़ बता दूं कि अगर वाई टी एम निकालना है तो उसके दो तरीके हैं, या तो आप फॉर्मूला यूज़ कर सकते हो या तो आप इंटरपोलेशन मेथड यूज़ कर सकते हो। आप नोटिस करोगे तो यहाँ पे P V I F point one one यानी कि इलेवन परसेंट का दिया हुआ है और P I F point one three यानी कि थर्टीन परसेंट का दिया हुआ है। क्वेश्चन ये बोलना चाह रहा है कि जो आपका वाई टी एम है वो अगर इंटरपोलेशन से करोगे तो इलेवन परसेंट और थर्टीन परसेंट यूज़ करके आप कहीं इसके बीच का आपका वाई टी एम आएगा, और फॉर्मूला यूज़ करोगे तो शॉर्टकट तरीके से अप्रॉक्सीमेट आंसर आ जाएगा।
इंटरपोलेशन के मेथड से कैसे वैल्यूज़ निकालते हैं वो मैंने बेसिक्स में सिखाया था, लेकिन सिंस वाई टी एम का हमको एक अलग से फॉर्मूला दिया हुआ है, मेरा सजेशन हमेशा है कि जिसका फॉर्मूला आपके पास है और डेटा भी है, डेटा क्या, कूपन भी है, आर ए भी है, पी जीरो भी है, एन भी है, जब ये सब आपको डेटा दिया रहे तो आपको वाई टी एम फॉर्मूला से निकालना चाहिए और इंटरपोलेशन के रास्ते नहीं जाना चाहिए। इंटरपोलेशन तभी यूज़ करो जब क्वेश्चन में डेटा बहुत कम दिया हो, ठीक है। तो सिंस यहाँ पे डेटा अपने पास पूरा है तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे फॉर्मूला और लगाएंगे फॉर्मूला, तो मल्टीप्लाई होगा टेन परसेंट थाउजेंड से plus thousand minus eight fifty upon ten whole upon thousand plus eight fifty by two into hundred. आपका आंसर आएगा twelve point four three approximately. Formula से अप्रॉक्सीमेट आंसर आता है, तो ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री आया तो नोटिस किया होगा तो ट्वेल्व पॉइंट फोर थ्री इलेवन और थर्टीन के बीच का आंसर है, तो इंटरपोलेशन भी इसके आसपास ही आंसर आएगा। तो वाई टी एम जैसे आपका आ गया तो क्वेश्चन सिंपल हो गया, स्प्रेड निकल के आ गया Y T M minus R E twelve point four three minus eleven point eight, this is point six three percentage आपका स्प्रेड, ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट आपका स्प्रेड आ गया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में नोटिस करोगे तो ये जो आपको डेटा दिया हुआ था Convertible Debentures से related conversion ratio share price, इसका कोई मेन यूज़ नहीं आया, मतलब इसके रिगार्डिंग कोई आपको कोई क्वेश्चन का रिक्वायरमेंट नहीं था, तो हमने इसको इसलिए यूज़ नहीं किया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे Forward Rates. Forward rate discuss करने के लिए हमको पहले थोड़ा सा नॉर्मल केस रिकॉल कर लेना चाहिए या फिर रिवाइज कर लेना चाहिए। नॉर्मल केस में एग्जांपल लेता हूँ, आपके पास एक रिडेम्पशन अमाउंट है जो कि फेस वैल्यू के बराबर है thousand, R A is equal to thousand, यानी कि फेस वैल्यू के बराबर, यानी कि रिडीम एट पार है। कूपन नाइन परसेंट है तो कूपन आ जाएगा nine percent thousand ninety rupees, तो coupon ninety rupees ninety rupees ninety rupees मिलता रहेगा। एन आपको दिया हुआ है थ्री ईयर्स, मतलब तीन साल की मैच्योरिटी है। आर ई दिया हुआ है ट्वेल्व परसेंट, जब आर ई दिया रहेगा तो हम आई वी जीरो निकाल सकते हैं। कैसे निकालोगे? तो नॉर्मली क्या करते आए हो कि आप आर ई जो ट्वेल्व परसेंट है तो लगाओगे और नाइन्टी रुपीज़ पहले साल के अंत में मिलेगा, दूसरा नाइन्टी दूसरे साल के अंत में मिलेगा और तीसरे साल के अंत में नाइन्टी रुपीज़ मिलेगा, साथ में हज़ार रुपये रिडेम्पशन मिलेगा। तो नाइन्टी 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 इसका प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर लगाओगे और थाउजेंड रुपीज़ पे पी वी आई एफ निकालोगे तो बॉन्ड की प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी। सिंस आपने आर ई यूज़ किया है तो बॉन्ड की प्रेजेंट वैल्यू जो आएगी वो आई वी ज़ीरो के बराबर होगी, इतना तो हम पढ़ चुके हैं।
काफ़ी बार क्वेश्चन में सॉल्व कर चुके हैं। अब क्या करते आए हैं कि I V zero is equal to coupon multiply P V F twelve percent comma three plus thousand into P V I F twelve percent comma three, यानी कि नाइन्टी को आप मल्टीप्लाई करोगे एनुइटी से, एनुइटी मतलब one upon one plus point one two का power one plus one upon one plus point one two का power two plus one upon one plus point one two का पावर थ्री, ऐसे एनुइटी है, उसको पुल कर रहे हो। पहले साल में नाइन्टी रुपीज़ खड़ा है उसको बारह परसेंट से पुल किया, दूसरे साल में नाइन्टी रुपीज़ खड़ा है उसको दो साल पीछे खींचा, और तीसरे साल में खड़ा है तो उसको तीन साल पीछे बुलाया, वही नाइन्टी रुपीज़ को। और हज़ार रुपये जो है वो तीसरे साल के अंत में खड़ा है तो उसको टाना one upon one plus point one two का पावर थ्री से। तो कुल मिला के आप जो काम कर रहे हो उसमें क्या कर रहे हो, पहले साल में ninety upon one plus point one two का पावर वन, फिर नाइन प्लस करो ninety upon one plus point one two का पावर टू और प्लस ये पावर थ्री वाला। तो ये जो आप कर रहे हो ये forward rate of first year कहलाता है, ये forward rate of second year कहलाता है, और ये जो आपने दोनों में यूज़ किया ये कहलाता है forward rate of third year. Note, usually forward rates of all the years in the case of I V zero and P zero are same, है ना। बारह परसेंट पहले साल में भी है, दूसरे साल में भी है, तीसरे साल में भी है। मेरे एग्जांपल में जो आर ई है बारह परसेंट है तो तीनों साल के लिए एप्लीकेबल है। पहले साल में भी बारह परसेंट, दूसरे साल में बारह परसेंट, तीसरे साल में भी बारह परसेंट। तो that is R E and Y T M are same for all the years, are same for all the years to maturity, यानी कि एन। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि हम ऐसा अज्यूम करते हैं कि जो री इन्वेस्टमेंट हो रहा है ना कूपन का और रिडेम्पशन अमाउंट का, वो सेम रेट पे हो रहा है आर ई और वाई टी एम, जो भी केस एप्लीकेबल हो फॉर ऑल द ईयर्स. इसका मतलब समझाता हूँ कि री इन्वेस्टमेंट को रिकॉल करेंगे। री इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि आपने एक ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट करी, उससे कुछ रिटर्न आया, उस रिटर्न को भी कहीं इन्वेस्ट करोगे तो वो इन्वेस्टमेंट कहलाएगी री इन्वेस्टमेंट। हमारे केस में मान के चलो सौ रुपये का बॉन्ड परचेज़ किया, दस रुपये उसमें कूपन आया, सौ रुपये का बॉन्ड लिया, दस रुपये कूपन आया, सौ रुपये दिया होगा तो इन्वेस्टमेंट हुई, दस रुपये कूपन आया तो रिटर्न कहलाएगा। अब दस रुपये कूपन का क्या करूँगा, तो कहीं और इन्वेस्ट करूँगा। जब कहीं और इन्वेस्ट करूँगा तो किसी न किसी रेट पे इन्वेस्ट करूँगा। अब ये हम अज्यूम करते आए हैं अभी तक कि जो ये दस रुपये इन्वेस्ट हो रहा है, यानी कि इसको कहना चाहिए ये दस रुपये री इन्वेस्ट हो रहा है, वो सेम आर ई पे हो रहा है या सेम वाई टी एम पे हो रहा है। अगर आर ई का केस चल रहा है, जैसे हमारे केस में यहाँ पे आर ई का केस चल रहा है बारह परसेंट, तो मैं बोलूँगा सौ रुपये मैंने किसी बॉन्ड में परचेज़ किया, ठीक है, बारह परसेंट आर ई था, दस रुपये कूपन मिला। अब इस दस रुपये कूपन को यूज़ कर लूँगा री इन्वेस्टमेंट के लिए बारह परसेंट रेट पे ही। फिर अगली बार फिर कूपन देंगे, फिर बारह परसेंट के रेट से लगा दूंगा, फिर कूपन देंगे बारह परसेंट लगा दूंगा, रिडम्पशन अमाउंट देंगे फिर बारह परसेंट लगा दूंगा। तो जो मुझे इस इन्वेस्टमेंट से रिटर्न आ रहा है, मतलब इस इन्वेस्टमेंट में जो आ रही है वही मेरा बाकी सब में भी आ रही होगा। आर ई मतलब रिक्वायर्ड रिटर्न। तो इसमें से जो मुझे कूपन आ रहा है उसमें जो मेरा रिक्वायर्ड रिटर्न है जो मुझे चाहिए, अगर वो बारह परसेंट है तो मैं आगे भी जो पैसे लगा रहा हूँ, यानी कि इसी पैसे को फिर से लगा रहा हूँ, इन्वेस्ट कर रहा हूँ, री इन्वेस्ट कर रहा हूँ, वो भी मैं बारह परसेंट के रेट से करूँगा, यानी कि आर ई के बराबर करूँगा। ऐसा करने से ही आप ये फॉर्मूला यूज़ कर पा रहे हो पी वी ए एफ और पी वी आई एफ वाला, ठीक है। बट ऐसा ज़रूरी नहीं है। क्या ज़रूरी नहीं है कि जो रेट्स हों वो सेम हो, यानी कि the rates can be different for different years, such rates are called forward rates. तो ऐसा Forward Rate जो हर साल सेम होता है वो आर ई या वाई टी एम होता है, और ऐसे Forward Rate जो अलग अलग होते हैं वो Forward Rates ऑफ इंटरेस्ट होते हैं, ठीक है। Forward Rate को और आगे मैंने और अच्छे से डिस्कस किया क्वेश्चन के साथ, तो आइए देखते हैं। ABC limited issue nine percent three year bonds of thousand rupees each having a maturity of three years. तो नाइन परसेंट आपका कूपन है, तीन साल की मैच्योरिटी है, हज़ार रुपये का फेस वैल्यू है। The present rate of the interest is twelve percent for one year tenure, एक साल के लिए बारह percent. It is expected that the forward rate of the interest for one year tenure is going to fall by seventy five basis point. मतलब पहले साल का बारह परसेंट रेट है, फिक्स है, और अगले साल का बारह परसेंट नहीं होगा। मतलब आप R E Y T M solve नहीं कर रहे हो, आप Forward Rate का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो। Forward Rate में आने वाले सालों का जो रेट है वो अलग हो सकता है। तो यहाँ पे पहले साल का बारह परसेंट है और दूसरे साल का seventy five basis point. Seventy five basis point मतलब सेवेंटी फाइव पॉइंट हंड्रेड यानी कि पॉइंट सेवन फाइव परसेंटेज कम है। And further by fifty basis point for every next year in further for the same tenure, मतलब उससे अगले साल को कम कर देना है पॉइंट फाइव परसेंट से, यानी कि फिफ्टी बेसिस पॉइंट से। This bond has a beta value of one point zero two and is more popular in the market due to less credit risk. Calculate intrinsic value और expected price of the bond in the market. तो जो सेकेंड पार्ट है expected price of the bond in the market, उसके लिए बीटा यूज़ करेंगे, लेकिन जो फर्स्ट पार्ट है इंट्रिंसिक वैल्यू, उसके लिए कोई बीटा का यूज़ नहीं होने वाला है। उसमें Forward Rates का नॉलेज काम आएगा। कि कूपन अगर नाइन परसेंट दिया है तो कूपन अमाउंट होगा nine percent two thousand ninety. Maturity आपकी दी हुई है थ्री ईयर्स।
फेस वैल्यू आपको दिया हुआ है थाउजेंड यानी कि रिडेम्पशन अमाउंट। क्यों? क्योंकि हमने अज्यूम किया रिडीम्ड एट पार है। अब Forward Rates निकाला, Forward Rates यहाँ पे आर ही होंगे, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में हमसे मांगा गया है इंट्रेंसिक वैल्यू। इंट्रेंसिक वैल्यू मांग रहा है, मतलब जो Forward Rates की बात चल रही है क्वेश्चन में वो वाई टी एम नहीं है, वो आर ही है। पहले साल का आर ही है ट्वेल्व परसेंट के पॉइंट वन टू, दूसरे साल का आर ही है twelve minus point seven five यानी कि इलेवन पॉइंट टू फाइव यानी कि पॉइंट वन वन टू फाइव, और तीसरे साल का आर ई है इलेवन पॉइंट टू फाइव जो दूसरे साल का था उसे से माइनस कर देंगे पॉइंट फाइव परसेंट तो टेन पॉइंट सेवन फाइव यानी कि point one zero seven five. तो बारह परसेंट से सेवेंटी फाइव बेसिस पॉइंट कम हुआ तो इलेवन पॉइंट टू फाइव परसेंट, फिर उसमें से फिफ्टी बेसिस पॉइंट कम हुआ तो ten point seven five percent. I V zero निकालना है। अब जब आई वी ज़ीरो निकालने जाएंगे तो फॉर्मूला वही रहेगा, कूपन को पी वी ए एफ और आर ए को P V I F, but यहाँ पे एनुटी यूज़ नहीं कर पाएंगे क्योंकि रेट्स अलग हैं। तो जब ओपन करेंगे तो ninety upon one plus point one two, दूसरा है ninety upon one plus point one two multiply by one plus point one one two five. ये कैसे हुआ? ये ऐसे हुआ कि जब यहाँ पे आप दूसरे साल का यूज़ करते हो तो स्क्वायर कर देते हो, स्क्वायर करने का मतलब one plus point one two multiply by one plus one one two. तो यहाँ पे सिर्फ रेट अलग है सेकेंड ईयर का, तो पहले साल का तो वही रखेंगे वन प्लस पॉइंट वन टू, दूसरे साल का हो जाएगा one plus point one one two five, और तीसरे साल वाला one plus point one two multiply by one plus point one one two five multiply by one plus point one zero seven five. और साथ साथ में जो आपका रिडेम्पशन अमाउंट है वो भी तीसरे साल में खड़ा है, तो जब उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे तो one plus point one two, one plus point one one two five, one plus point one zero seven five. तो इस तरह के अलग अलग वैल्यूज आएंगी। पहले वाले का आएगा एटी पॉइंट थ्री फाइव, दूसरे वाले का आएगा सेवेंटी टू पॉइंट टू थ्री, तीसरे का आएगा सिक्सटी फाइव पॉइंट टू टू, और रिडेम्पशन अमाउंट की प्रेजेंट वैल्यू आएगी seven two four point six eight. तो आपका आई वी ज़ीरो आ जाएगा सबका सम, यानी कि nine forty two point four eight. तो आई वी ज़ीरो आ गया। अब आई वी ज़ीरो तो आ गया, बट हमने किया क्या, यानी कि Forward Rates काम कैसे करते हैं उसको अब समझते हैं। क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया, फंडा भी समझ में आ गया कि भैया कुछ नहीं करना, जो रेट आया है उसको डिवाइड करके मल्टीप्लाई कर देना है नीचे, बट कर क्या रहे हैं उसको समझते हैं। अब यही फिगर्स को यूज़ करूँगा, लेकिन एग्जाम्पल कुछ और लूँगा। मान के चलो आपके पास 942.48 है पैसे हाथ में, यानी कि आई वी ज़ीरो है, अज्यूम कर रहा हूँ I V zero P zero same है। अगर I V zero P zero same है तो यही मेरा इन्वेस्टमेंट अमाउंट बन जाएगा। मतलब मेरे पास आज हाथ में नौ सौ बयालीस रुपये नाइन फोर्टी टू और फोर्टी एट पैसा है हाथ में, मुझे अलग अलग जगह इन्वेस्टमेंट करनी है। ठीक है, ये इस क्वेश्चन के डेटा को यूज़ किया जा रहा है, लेकिन एग्जाम्पल कुछ और ड्रॉ किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि आपको ये जो री इन्वेस्टमेंट है और आपको जो Forward Rates है ये वाला फंडा समझाना है।
तो मेरे पास अभी 942.48 जेब में पैसा है, मुझे अलग अलग जगह इन्वेस्टमेंट करनी है। मैंने क्या किया, चार इन्वेस्टमेंट खोजी, ठीक है, चार अलग अलग। पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये और चौथा ये। मैंने बोला मैं चार अलग अलग जगह पैसे लगाऊंगा। पहले वाले में पैसे लगाऊंगा 80.35, दूसरे में लगाऊंगा 72.23, तीसरे में लगाऊंगा 65.22, चौथे में लगाऊंगा 724.68। ठीक है, तो जेब में मेरे पैसे पड़े हुए थे 942.48। पहले इन्वेस्टमेंट वाले आया उसको 80.35 दिया जाए इन्वेस्ट कर, दूसरे वाले में 72.23 इन्वेस्ट कर दिया, तीसरे वाले में 65.22 इन्वेस्ट कर दिया। तो और देखा तो कितना पैसा बचा है, तो 724.68 बचा है, वो चौथे में लगा दिया। अब लगाया कैसे, जो पहला वाला लगाया ना उसको एक साल के लिए लगाया और 12% रेट से इन्वेस्ट किया। यहाँ बगल में लिखा हुआ इन्वेस्टमेंट रेट, मेरा इन्वेस्टमेंट अमाउंट इज 942.48, my investment rate is 12%। एक साल के लिए जो ये सारे पैसे लगे वो 12% रेट से लगे। तो एक साल बाद ये 80.35 12% रेट से कितना बन जाएगा, 90 रुपीज़ बन जाएगा ना। कैसे बनेगा, 80.35 और आप मल्टीप्लाई करोगे 1.12 से, मतलब उसमें ब्याज जोड़ोगे, मतलब 80.35 प्लस 80.35 इंटू ट्वेल्व परसेंट, तो आपका 90 रुपीज़ आ जाएगा, 90 के आसपास। तो पहले साल का जो रिटर्न आया टोटल नब्बे रुपये आ गया, आ गया ना, 80.35 लगाया पैसे, नब्बे रुपये कैश फ्लो आ गया। दूसरा वाला जो इन्वेस्टमेंट किया 72.23, वो एक साल के लिए बारह परसेंट में लगा, दूसरे साल के लिए eleven point two five percent से लगा। और ये कैसे बनेगा, ये ऐसे बनेगा कि 72.23 मल्टीप्लाई बाय 1.12, यानी कि 72.23 था, उसमें 12% और 72.23 जोड़ा और फिर ये जो पूरा का पूरा आ गया वो फिर री इन्वेस्ट हो गया 11.25 से। ठीक है, तो टोटल करोगे तो नाइन्टी रुपीज़ आएगा। ठीक है, क्या किए, मैं फिर से बोल रहा हूँ, 72.23 को आपने एक साल के लिए 12% रेट पे लगाया, मतलब क्या किया, 72.23 प्लस 12% ऑफ 72.23, तो इंटरेस्ट अमाउंट हो गया, ये प्रिंसिपल अमाउंट हो गया, टोटल आ गया। फिर ये जो बन गया पैसा, ये पूरा का पूरा अगले साल के लिए 11.25% के रेट से इन्वेस्ट हो गया। ये पूरा का पूरा मल्टीप्लाई बाय 1.1125, तो ऐसे करोगे तो 90 रुपीज़ आएगा। फिर तीसरा जो आपका पैसा था 65.22, पहले साल के लिए 12% पे लगा, दूसरे साल के लिए 11.25% पे लगा और तीसरे साल के लिए 10.75% से लगा।
तो ये बन जाएगा नाइन्टी रुपीज़ आगे जाके। और जो आपने seven twenty four point six eight लगाया था वो भी इसी तरीके से पहले साल के लिए बारह परसेंट, दूसरे साल के लिए eleven point two five percent, तीसरे साल के लिए ten point seven five percent, तो ये बन जाएगा हज़ार रुपये। तो अगर आप नोटिस करोगे तो ये नाइन्टी, नाइन्टी और नाइन्टी क्या है, आपका एक कूपन है और हज़ार आपका आर ए है। इस तरह के फ्यूचर वैल्यूज़ हैं, फ्यूचर वैल्यू यानी कि कैश इनफ्लोज हैं। और जो आपने पैसे लगाए nine forty two point four eight, ये आपका कैश आउटफ्लो। किया क्या मैंने, कुछ नहीं किया, मैंने जो पैसा था हाथ में वो अलग अलग जगह लगा दिया और मेरे पास जो पैसा आता गया वो कूपन की तरह आता गया, ninety rupees, ninety rupees, ninety rupees, और लास्ट में रिडेम्पशन अमाउंट हज़ार रुपये के बराबर आ गया। इसी तरीके से हम बॉन्ड में भी इन्वेस्टमेंट करते हैं कि मैंने मान के चलो बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट किया nine forty two point four eight, जो मेरे क्वेश्चन में मैं वापस आ रहा हूँ, ठीक है। अब क्वेश्चन को एक्सप्लेन करता हूँ कि मैं अगर मान के चलूँ मेरा P zero I V zero same है, यानी कि मैंने nine forty two point four eight एक बॉन्ड में लगाया, बॉन्ड में जैसे ही मैंने लगाया उस बॉन्ड में पहले साल मुझे बारह परसेंट मिलेगा, दूसरे साल eleven point two five percent मिलेगा और तीसरे ten point seven five percent मिलेगा। ये क्या मिलेगा, ये कूपन की बात नहीं चल रही है, ये रिटर्न की बात चल रही है, यानी आर ई की बात चल रही है। और यहाँ पे सिंस पी जीरो और आई वी जीरो सेम है तो वो आर ई और I T M भी सेम हो गया। तो ये मेरा वाई टी एम या आर ई की बात चल रही है कि मुझे कितना मिलेगा रिटर्न। तो पहले साल बारह परसेंट मिला, दूसरे साल eleven point two five percent मिला, तीसरे साल ten point seven five percent मिला। कुल मिला के मुझे पहले साल के अंत में नब्बे रुपये मिले, दूसरे साल के अंत में भी नब्बे रुपये मिले और तीसरे साल के अंत में भी नब्बे रुपये मिले, साथ में हज़ार रुपये मिला। तो ये सारे के सारे जो चीज़ हैं coupon and R A future values हैं, यानी कि आपके लिए कैश इनफ्लो है और ये आपका इन्वेस्टमेंट रेट है। इसी इन्वेस्टमेंट रेट को कहा जाता है री इन्वेस्टमेंट रेट। तो ये आपकी फ्यूचर वैल्यूज़ है नाइन्टी, नाइन्टी, नाइन्टी एंड थाउजेंड। तो री इन्वेस्टमेंट रेट का मतलब हो गया Forward Rates. हमारे केस में यही आपके Forward Rates हैं। तो always link reinvestment rate with future value to understand the concept better. होता यह है कि जो री इन्वेस्टमेंट रेट है यानी कि Forward Rate का जो कंसेप्ट है वो ये प्रेजेंट वैल्यू के साथ समझ में नहीं आता, ये फ्यूचर वैल्यू के साथ समझ में आता है। इसलिए इस क्वेश्चन को पहले सॉल्व किया, फिर इस क्वेश्चन को डेटा को यूज़ करके आपको ये समझाया कि फ्यूचर वैल्यूज जो है उसकी फिर आपने प्रेजेंट वैल्यू निकाली। नोटिस किया, नब्बे रुपये की प्रेजेंट वैल्यू निकाली, कैसे निकाली, नाइन्टी अपॉन, ये पहला वाला देखो ninety upon one plus point one two करके, यानी कि एटी पॉइंट थ्री फाइव। फिर सेकंड वाला भी ऐसे ही हुआ, इसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाली ninety upon one plus point one two upon one plus point one one two five, तो आपका सेवेंटी टू पॉइंट टू थ्री आया। तो ये जो वैल्यूज़ थी ऊपर, यही मैंने यहाँ पर भी यूज़ किए।
तो हुआ क्या, नब्बे रुपये एक साल बाद खड़ा है, वो बारह परसेंट रेट से इन्वेस्ट हुआ था, आज की वैल्यू बताओ, आज की वैल्यू एट्टी पॉइंट थ्री फाइव। फिर दूसरा जो नब्बे रुपये वो दो साल बाद खड़ा है, उसकी आज की वैल्यू बताओ, वो कैसे इन्वेस्ट हुआ था, वो पहले साल के लिए ट्वेल्व परसेंट, दूसरे साल के eleven point two five percent, तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाले seventy two point two three. तीसरा जो साल पे जो कूपन खड़ा है नब्बे रुपये, वो कैसे इन्वेस्ट हुआ था, वो पहले साल बारह परसेंट के रेट से इन्वेस्ट हुआ, दूसरे साल eleven point two five percent से, तीसरे साल ten percent five percent से, उसकी प्रेजेंट वैल्यू बताओ तो सिक्सटी फाइव पॉइंट टू टू। और लास्ट में जो हज़ार रुपये खड़ा है ईयर थ्री पे रिडेम्पशन अमाउंट, वो किस रेट से इन्वेस्ट हुआ था, तो पहला दूसरा तीसरा प्रेजेंट वैल्यू बताओ, तो प्रेजेंट वैल्यू आई seven twenty four point six eight. कुल मिला के कितना इन्वेस्टमेंट हुआ, तो nine forty two point four eight. कुल मिला के कितने फ्यूचर वैल्यूज हुए, तो नाइनटी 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 एंड थाउजेंड। और ये आपके Forward Rates क्या काम कर रहे हैं, री इन्वेस्टमेंट रेट का काम कर रहे हैं। तो पूरी कहानी सुनाई पूरे आपको मैंने ये बताने के लिए कि फ्यूचर वैल्यू जब भी पढ़ें, यानी कि री इन्वेस्टमेंट रेट यानी कि फॉरवर्ड पढ़ें, तो ये तीनों को आपस में लिंक करके पढ़ें। क्या क्या, forward rate, reinvestment rate and future value, ये तीनों ही आपस में लिंक्ड हैं, ये तीनों ही आपस में लिंक रहेंगे तभी आपको चीज़ें समझ में आएगी। इसको प्रेजेंट वैल्यू के साथ मत सोचना, हमेशा री इन्वेस्टमेंट रेट या फ्यूचर वैल्यू और Forward Rate को आपस में लिंक करके पढ़ना, ठीक है। क्वेश्चन का सेकेंड रिक्वायरमेंट था expected price of the bond in the market. इसलिए आप एक फॉर्मूला यूज़ करोगे, आई वी जीरो जो आपने निकाला मल्टीप्लाई बाय the beta की वैल्यू, तो nine forty eight point four eight into one point zero two आपका आंसर आ जाएगा nine sixty one point three three. तो nine forty two point four eight I V zero आया और nine sixty one point three three expected price of the bond the market आया। तो इस तरीके से सॉल्व होता है Forward Rate, और इस तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया forward rate, reinvestment rate and future values का कंसेप्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे clean price and dirty price का concept. Clean price and dirty price काम आता है calculation of I V zero का, यानी कि आई वी ज़ीरो निकालने के लिए of the bond when the purchased in the middle of the year और पीरियड। मतलब, मतलब कूपन पेमेंट्स अगर ऐसे खड़ी हैं, मतलब आज कूपन का पेमेंट हो गया, कुछ दिन गुजरे और अब कूपन का डेट आने वाला है, इस बीच में अगर आपने बॉन्ड परचेज़ किया, ठीक है, दो कूपन की डेट्स हैं, एक जा चुका है, एक आने वाला है, बीच में कहीं आप खड़े हो और वहाँ पे आपको आई वी ज़ीरो निकालना है, यानी कि इंट्रिंसिक वैल्यू, यानी कि बॉन्ड की शुड बी प्राइस, यानी कि आपको कितना पे करना चाहिए। शुड बी प्राइस का मतलब होता है कि what is the amount you should pay, है ना, इस प्राइस को लेना चाहिए, दैट्स आई वी ज़ीरो. तो वो आई वी ज़ीरो कैसे निकलेगा, उसके लिए clean price and dirty price का कंसेप्ट समझना पड़ेगा। Clean price and dirty price के कंसेप्ट के लिए ये टाइमलाइन को बहुत अच्छे से याद करना पड़ेगा आपको। ये टाइमलाइन अगर याद हो गया तो क्वेश्चन आराम से बन जाएगा।
सबसे पहले तो आएगा लास्ट कूपन डेट, मतलब जिस दिन मैं परचेस कर रहा हूँ उसके पहले कौन सा कूपन पे हो चुका है। फिर आएगा परचेज डे, मतलब किस दिन मैं ख़रीद रहा हूँ। फिर आएगा नेक्स्ट कूपन डेट, कि अगला कूपन का तारीख कब है। और फिर आएगा मैच्योरिटी डेट, कि बॉन्ड या डिबेंचर की मैच्योरिटी है कब। ठीक है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे वन लिखा है, यहाँ टू लिखा है, यहाँ थ्री लिखा है और फोर लिखा है। इसी सीक्वेंस में हम लोग आगे बढ़ेंगे, यानी कि इसी सीक्वेंस में आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। पहले एक्स इंटरेस्ट प्राइस निकालना है, ये आई एन टी टी का मतलब इंटरेस्ट है, तो सबसे पहले आप एक्स इंटरेस्ट प्राइस निकालोगे, फिर कम इंटरेस्ट प्राइस निकालोगे, फिर Dirty Price निकालोगे और फिर Clean Price निकालोगे। अब निकालोगे कैसे वो देख लेते हैं। एक्स इंटरेस्ट प्राइस निकालने के लिए मैच्योरिटी डेट तक के जो कैश फ्लोज हैं उसको आप पुल करोगे। मैच्योरिटी डेट तक के कैश फ्लोज मतलब मतलब बचे हुए कूपन और बचा हुआ रिडेम्पशन अमाउंट को पुल करोगे, ठीक है, तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा एक्स इंटरेस्ट प्राइस। इसमें जो आपने इस दिन कूपन दिया था, नेक्स्ट कूपन है ना, इसका इंटरेस्ट का कूपन जोड़ोगे। जब इसका इंटरेस्ट का कूपन जोड़ोगे तो आ जाएगा कम इंटरेस्ट प्राइस, मतलब इसमें इंटरेस्ट भी जुड़ा हुआ है। तो एक्स इंटरेस्ट आ गया, कम इंटरेस्ट आ गया। ये कहाँ पे आया? ये आया नेक्स्ट कूपन डेट को। आप कहाँ पे खड़े हो? आप खड़े हो परचेज डे को। अब आप क्या करोगे, अब इस कम इंटरेस्ट प्राइस को पुल करोगे पीछे, पीछे पुल करोगे तो जो आंसर आएगा वो Dirty Price कहलाएगा। और इस Dirty Price में से पिछला जो कूपन गया, यानी कि लास्ट कूपन डेट से लेकर के परचेज डे तक का जो पीरियड है उसका जो इंटरेस्ट कूपन अक्रू हुआ होगा तो उसको हटा देंगे, उसको हटा देंगे तो कहलाएगा Clean Price. अब लास्ट कूपन की डेट से लेकर के परचेज डे के पीरियड को हम बोलेंगे ए, परचेज डे से लेकर के नेक्स्ट कूपन डेट तक के पीरियड को बोलेंगे बी, और नेक्स्ट कूपन डेट से लेकर के मैच्योर डेट तक के पीरियड को बोलेंगे सी। तो हम यहाँ पे एन जो है, एन हम usually maturity period N use करते हैं ना, हमारा यहाँ पे एन तीन होगा, एक ए भी होगा, बी भी होगा, सी भी होगा। यहाँ पे सिंगल एन यूज़ नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे अलग अलग पीरियड में डिवाइड किया गया डेटा को, तो यहाँ पे हम एन की जगह यूज़ करेंगे ए, बी और सी। जो मैं फॉर्मूला सिखा रहा था, इनके बता रहा था, उसको एक बार रिटर्न में देख लेते हैं कि एक्स इंटरेस्ट प्राइस आएगा coupon amount into P V A F R E comma C. R E use करने का कारण आई वी ज़ीरो निकालना है, और सी यूज़ करने का कारण, तो सी देखोगे आप तो ये वाला पीरियड है।
This is the C period. तभी तो पुल करोगे तो एक्स इंटरेस्ट प्राइस आएगा। तो R E comma C plus redemption amount plus P V I F I R E comma C, ये हो गया फॉर्मूला एक्स इंटरेस्ट प्राइस का। नीचे में यहाँ पे कुछ लिखा है मैंने जो कि है ऑल्सो कॉल्ड स्टार्ट प्रोसीड्स या फिर फर्स्ट लेग, और फॉर्मूला लिखा nominal value multiply by dirty price divide by hundred multiply by hundred minus margin upon hundred. तो, तो सर के ऊपर से गया। तो ये जो फॉर्मूला ये एक्चुअली यूज़ होता है जब दो बैंक्स आपस में सिक्योरिटी बाय सेल करते हैं, लाइक मेरे को शॉर्टेज ऑफ फंड्स है मुझे पैसे दे दो, मेरे पास सरप्लस फंड्स है मुझसे पैसे ले लो। तो जब आपस में सिक्योरिटीज बाय सेल करते हैं तो वो लोग clean price dirty price concept use करते हैं। तो ये फॉर्मूले सिर्फ वहीं तक सीमित है। तो ये फॉर्मूले हम उसके क्वेश्चन में देखेंगे कि हम बैंक्स आपस में सिक्योरिटी बाय सेल कर रहे हैं। But basic formula ex interest price का ये होता है coupon amount into P V A F R E comma C plus R A into P V I F R E comma C. अगला फॉर्मूला, अगला फॉर्मूला सिंपल होगा, एक्स इंटरेस्ट प्राइस में प्लस कर दोगे इंटरेस्ट कूपन तो दूसरा नंबर का आ जाएगा कम इंटरेस्ट प्राइस, दूसरा नंबर मतलब दूसरा सीरियल नंबर आ जाएगा कम इंटरेस्ट प्राइस, ये दूसरा सीरियल नंबर कम इंटरेस्ट प्राइस, ये होगा ex interest price plus interest या कूपन, यानी कि उस दिन जो पटाया हुआ यानी उस दिन जो दिया हुआ कूपन। यहाँ पर भी वही है, also called repayment at maturity या फिर सेकेंड लेग। यहाँ पे स्टार्ट प्रोसीड्स यानी कि एक्स इंटरेस्ट प्लस कर देंगे, ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है। Start proceeds into repo rate into number of days by three sixty. तो यहाँ पे हम अज्यूम करते हैं कि साल भर थ्री सिक्सटी डेज़ है, यानी कि एक साल थ्री सिक्सटी डेज़ के बराबर है। थ्री सिक्सटी फाइव यूजुअली नहीं लिया जाता, अगर क्वेश्चन में दिया थ्री सिक्सटी फाइव तो थ्री सिक्सटी फाइव लेना है, नहीं तो थ्री सिक्सटी दे लेके सॉल्व करना है। तो cum interest price also called repayment at maturity और सेकंड लेग, और ये निकलता है एक्स इंटरेस्ट प्राइस यानी कि स्टार्ट प्रोसीड्स प्लस इंटरेस्ट का कूपन, मतलब ये पूरा का पूरा लंबा चौड़ा फॉर्मूला। तो जैसे कि आपका कम इंटरेस्ट प्राइस भी आ गया, अब क्या करना है, अब इस कम इंटरेस्ट प्राइस को पुल करना है और Dirty Price तक पहुंचना है। अब Dirty Price निकलेगा, कम इंटरेस्ट प्राइस को पुल करेंगे तो वन प्लस आर से डिवाइड करेंगे, पावर क्या रखेंगे तो पावर रखेंगे बी। क्यों रखेंगे बी? क्योंकि परचेज डे से लेकर के नेक्स्ट कूपन डेट तक का जो फासला है वो बी है, यानी कि जो पीरियड है वो बी है, तो बी ले लेंगे पावर में, तो बी आ जाएगा। यही Dirty Price आपका आई वी जीरो के बराबर है। तो जो हमने स्टार्ट किया था लेक्चर ये बोल के कि हम Clean Price Dirty Price इसलिए सॉल्व करते हैं क्योंकि हम कहीं बीच में परचेस कर रहे हैं तो मुझे कितना पैसा देना चाहिए, आई शुड पे, यानी कि आई वी ज़ीरो वो निकालना है, तो वो आपका Dirty Price होता है और आपका इस तरीके से आता है। Clean Price, तो Clean Price निकलेगा Dirty Price में से अक्रूड इंटरेस्ट का कूपन माइनस करके। अक्रूड इंटरेस्ट का कूपन कैसे निकलेगा, तो face value into coupon ये तो पूरा साल भर का हो गया। तो इसको ए अपॉन ट्वेल्व यानी कि ए जितने महीने में है तो ए अपॉन ट्वेल्व मंथ्स, या फिर डेज में है तो ए अपॉन थ्री सिक्सटी। इस तरीके से आपका आ जाएगा अक्रूड इंटरेस्ट का कूपन। ए क्यों कर रहे हैं? ए इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये जो पीरियड है लास्ट कूपन से लेकर के परचेज डे वो ए है, ये देखिए, तो इसको हटाना है, इसको हटा देंगे, हटा देंगे तो Clean Price आ जाएगा। Clean price is also known as basic value. तो Clean Price और Dirty Price के कंसेप्ट में ये टाइमलाइन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले एक्स इंटरेस्ट निकालना, फिर कम इंटरेस्ट निकालना, फिर Dirty Price निकालना और फिर Clean Price निकालना। ये फ्लो याद रखना है। चलिए क्वेश्चन करते हैं। MP limited issued a new series of bond on January 1 2010। The bonds were sold at par हज़ार रुपये। सोल्ड एट पार मतलब selling at par, selling at par मतलब ट्रेडिंग एट पार। तीनों का मतलब सिर्फ एक ही है कि पी ज़ीरो और फेस वैल्यू बराबर है। Having a coupon rate ten percent per annum and mature on thirty first December दो हज़ार पच्चीस, मतलब पंद्रह साल बाद मैच्योर होगा। Coupon payments are made semi annually on June thirtieth and ten December thirty first each year. Assume that you have purchased an outstanding MP Limited bond on first March 2018, मतलब कहीं बीच में खरीदे हो, when the going interest rate was twelve percent. ये क्या है गोइंग इंटरेस्ट रेट? थोड़ा रिकॉल करो, जब मैंने आर ई और वाई टी एम का टेबल बनवाया था, या फिर अपने नोट्स में आप पीछे जाके देखो एक सेकेंड, वहाँ पे मैंने आर ई में लिखवाया था गोइंग इंटरेस्ट रेट। जब मैं एक्सप्लेन कर रहा था कि आर ई को क्या बोलते हैं और वाई टी एम को क्या क्या बोलते हैं, वहाँ पे लिखवाया था गोइंग इंटरेस्ट रेट। तो यहाँ पे आ गया गोइंग इंटरेस्ट रेट, इसका मतलब आर ई दिया हुआ है बारह percent. Required what was the Y T M of the M P bonds as on January one दो हज़ार दस। पहले तो इसको एड्रेस करते हैं वाई टी एम को। तो सिंस फेस वैल्यू और पी जीरो बराबर है, एक सोल्ड एट पार है गिवन है, आपका कूपन रेट और वाई टी एम भी बराबर होगा। मैंने आपको नोट्स में लिखाया था कि जब जब पी ज़ीरो और फेस वैल्यू बराबर होगा तब तक कूपन रेट और वाई टी एम सेम हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा सिंपली वाई टी एम आ जाएगा टेन परसेंट पर एनम। तो पहला तो पार्ट सिंपल हो गया कि Y T on the M P limited bonds as on January one दो हज़ार दस is nothing but the coupon rate and coupon rate is ten percent per annum. तो हमारा आंसर आ गया। सेकंड पार्ट है what amount you should pay to complete the transaction, मतलब आई वी जीरो निकालना है। Of that amount, of that amount मतलब Dirty Price, I V zero की Dirty Price, तो Dirty Price में से how much should be accrued interest and how much would represent bond basic value. मतलब Clean Price अलग बताओ, यानी कि बेसिक वैल्यू अलग बताओ और अक्रूड इंटरेस्ट अलग बताओ, दोनों को जोड़ दोगे तो Dirty Price बन जाएगा। तो दोनों को अलग अलग भी बताओ और साथ में ही बताओ। चलिए सॉल्व करते हैं। तो जैसा मैं बताया कि गोइंग इंटरेस्ट रेट आपका आर ई के बराबर होगा ट्वेल्व परसेंट पर एनम और face value equal to R A to thousand assume करना पड़ेगा रिडीम्ड एट पार। तो ये तो अजम्पशन है रिडीम्ड एट पार, ये आप खुद से भी ले सकते हैं। अगर क्वेश्चन में डेटा नहीं दिख रहा है यानी कि क्वेश्चन साइलेंट है तो अजम्पशन लिया जा सकता है। मैंने भी बहुत सारे सम्स में लिया है।
अब इन लाइन लाना पड़ेगा कूपन पीरियड को, मैच्योरिटी पीरियड को और आर ई को। तो कूपन हमारा टेन परसेंट इंटू थाउजेंड यानी कि सौ रुपये के बराबर है, लेकिन सिंस सेमी एनुअली है तो पचास रुपये सेमी एनुअली मतलब जून में और दिसंबर में पे होगा। तो सिंस मेरा कूपन हाफ ईयरली है यानी कि सेमी एनुअली है, मेरा ए बी और सी भी मुझे हाफ ईयर्स में लेना पड़ेगा। मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि एन जो है मैच्योरिटी पीरियड वो इस तरह के क्वेश्चन में ए बी और सी के थ्रू यूज़ होता है, डायरेक्टली कोई एन यूज़ नहीं होता। तो मुझे ए बी और सी हाफ ईयर्स में निकालने पड़ेंगे। और आर ई मेरे को दिया हुआ है बारह परसेंट पर एनम, इसको सेमी एनुअल बनाऊंगा, डिवाइड बाय टू कर दूंगा तो सिक्स परसेंट आ जाएगा। तो मैंने कूपन पीरियड, मैच्योरिटी पीरियड यानी कि ए बी सी और आर ई को इन लाइन ले आया। अब टाइमलाइन बनाएंगे। जैसे हमने टाइमलाइन बनाई तो हमें पता चला कि एक मार्च को मैंने परचेस किया दो हज़ार अठारह को, इससे पहले कूपन मिला होगा इकतीस दिसंबर दो हज़ार सत्रह को, मतलब दो महीने पहले। तो मेरा ए आ गया दो महीना। अगला कूपन का डेट तीस जून है, जून और दिसंबर में पे होता है, तो अगला कूपन का डेट है तीस जून। तो ये पीरियड आप देखोगे तो चार महीने के बराबर है, एक मार्च दो हज़ार अठारह से लेकर के तीस जून दो हज़ार अठारह। और मैच्योरिटी तो कहीं आगे है, दो हज़ार पच्चीस में बैठा है। ये जो पीरियड निकालोगे सी, वो आएगा नाइन्टी मंथ्स, थर्टी जून दो हज़ार अठारह से इकतीस दिसंबर दो हज़ार पच्चीस, नाइन्टी मंथ्स। सिंस मैंने अभी यहाँ पे बोला कि मैच्योरिटी पीरियड ए बी सी को मुझे हाफ ईयर्स में कन्वर्ट करना है, तो हाफ ईयर्स में कन्वर्ट करने के लिए टू मंथ्स को हाफ ईयर में कन्वर्ट करना तो सिक्स मंथ से डिवाइड करूँगा, तो मेरा ए बन जाएगा one by three, four month by six month two by three और ninety month by six month fifteen. तो ये क्या है, ये मेरे हाफ ईयर्स हैं, one by three half years, two by three half years और फिफ्टीन हाफ ईयर्स। ये हम यूज़ करेंगे फॉर्मूलाज में। तो पहले निकालेंगे ex interest price. Ex interest price यानी कि पचास रुपये कूपन है into P V A F six percent comma fifteen, six percent R E convert हो चुका है। और फिफ्टीन क्यों, क्योंकि यहाँ पे सी लेना है मेरे को, है ना, सी लेना है ना। देखो फिर से रिकॉल कराता हूँ, ये देखो डायग्राम, सी लोगे, पुल करोगे, ये देखो सी, तो यहाँ पे सी ले लिया जाएगा, तो आपका हो जाएगा fifty rupees into P V A F six percent comma fifteen plus thousand into P V I F six percent comma fifteen, nine zero two point six zero.
आगे बढ़ते हैं, कम इंटरेस्ट प्राइस निकलेगा एक्स इंटरेस्ट प्राइस प्लस का देंगे इंटरेस्ट कूपन, तो 902.6 प्लस उस दिन जो कूपन दिया गया था यानी कि पचास रुपये, तो आ जाएगा 952.60, कम इंटरेस्ट भी आ गया। Dirty Price, तो Dirty Price यानी कि कम इंटरेस्ट को डिवाइड करेंगे वन प्लस आर ई का पावर बी से, कम इंटरेस्ट 952.6 है, वन प्लस आर ई का पावर बी टू बाई थ्री, तो डर्टी पावर है, तो बेसिक्स में सिखाया था डर्टी पावर कैसे सॉल्व करते हैं, सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा 916.40, यही आपका आई वी ज़ीरो है। तो this is the price you should pay. अब Clean Price भी निकालेंगे। Clean Price निकालने के लिए dirty price minus accrued interest या कूपन, यानी कि 916.40 जो आपका आया अभी आंसर, माइनस कर देंगे पचास रुपये into two months by six months यानी कि वन थर्ड, तो 916.40 माइनस 16.67 899.73 आपका आ जाएगा Clean Price. Final answer, तो फाइनल क्वेश्चन का रिक्वायरमेंट जो था कि हमें बताइए बॉन्ड का basic value, accrued interest and amount you should pay, तीन चीज़ बोल रहा था। तो बॉन्ड की बेसिक वैल्यू यानी कि Clean Price यानी कि 899.73 जो Clean Price हमने निकाली, अक्रूड इंटरेस्ट 16.67, दोनों को जोड़ दोगे तो Dirty Price आ जाएगा, which is amount you should pay यानी कि amount should be paid to complete the transaction 916.40 यानी कि Dirty Price. तो इस तरीके से सॉल्व होता है Clean Price and Dirty Price का क्वेश्चन, ठीक है।